किसना भाईया इनका पिलोग्राम तो फिट हो गया अब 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 धन्राज की पारी है धन्राज जेड धन्राज बोलो चू बोलो आपके पास एक कोठी है स्वर्ग नाम की मैं उसे खरीदना चाहता हूं मैं उसे बेचना नहीं चाहता सोच लेजय मूं मांगे कीमत दूँगा मैं फिर भी तैयार नहीं हूं पचास में भी नहीं अरे बहुए पचपन में भी नहीं आपको सब्सक्राइब आपको आपको अपको सब्सक्राइब कर रहे हैं तो मैं आपको दिल ठोड़ू का नहीं मगर एक बात पूछूंगा मैं आपके मजाग तो नहीं कर रहे हैं ना मैं मजाग नहीं करता है ठीक है ठीक है अब मेरे गर पर रुप्या लेकर आजाएए मैं सब काख़ाद में तयार करवा चुका हूँ मेरी गोड आपको सिर्फ दस्तकत कर रहा है मेरे आद्मी 90 लाख लेकर भार खड़ा है जाकर दर्वाजा दो कुछ एक काम करियां रखना मद गुड मॉर्निंग ये रहे आपके कांजा और ये रहे आपके नब्वे लाख लेकिन आपको कैसे पता चला कि मैं नब्वे लाख पर अकरी मान जाओंगा मुझे आद्मी के आवकात का अंदाजा है धनराज मैं जानता ओं कौन कहां अकर तूट सकता है कि यह लीजे हमारे गुजराती में एक कहावत है कि जो आत्मे की बात समझ में ना आये उसके साथ कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके साथ सौधा करूँगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है एक बात मुझे बताईए आपके बाई साथ जमीन के भाव को आस्मान तक पहुंचाना चाहते हैं क्या जी नहीं उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते है दी मैं गुटेम झूव जे घर्ट रमके तनि धरिश्व करका लिए चरद चरद वर चकड़ कर घरिर्ट फेथ अजी रोखी नोगे तुददार कने मुझू आउं अलो पेची पेची आपकी फेट्री में नाध लाधिए है याँ फेट्री में आध लाधिए है याँ परे कौन बनसे तुम वाँचेफल मोज़ा याँचेफ वाँचेफल वाँचेफल कादिकर? बटए भागलागी एकादिकर? कादिकर?